So hello and welcome guys, कैसे हो आप सब? आई होप बढ़िया होगा। तो ये हमारा लास्ट एपिसोड का लास्ट मतलब meteor garden का लास्ट एपिसोड चल रहा है। आई होप आपको सीरीज़ मज़ा आए होगा। तो देखो लास्ट में क्या ही होता है, वीडियो एंड तक देखना, क्या इनकी फाइनली मतलब हैप्पी एंडिंग होती है या फिर इसका सीजन टू आएगा। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो लास्ट एपिसोड में आपने देखा था कि उसकी बहन जो है डोमेंसी की, वो प्रे करती है। उसके बाद वो एफ फोर के जो थ्री बंदे होते हैं वो आ जाते हैं सिवाय डोमेंसी के, और वो बोलती है कि अच्छा लगता है तुम्हें उतनी वो ताकत नहीं रह गई है, अब तुम्हें इन्हीं तीनों में से किसी से शादी करनी पड़ेगी, जो कि मेजू, सीमेन और अपना लीव होते हैं। तो यहाँ संस्या चौंक जाती है, बोलती है हाँ। देन ब्यूटीफुल सी स्टोरी चलने स्टार्ट हो जाती है भाई, क्योंकि अपना मेजू आके स्टार्ट करता है, बोलता है संस्या मैं एफ फोर का सबसे लॉन्गेस्ट लेग वाला, बेस्ट ह्यूमर वाला, फनीएस्ट लड़का, जो हमेशा मतलब तुम्हें खुश, मतलब समझ रहे हो ना, वो अपने आप को इंट्रोड्यूस करता है। तो तुम बोल, संस्या बोलती है तुम तो मेरे साथ हमेशा सबसे बेस्ट रहे हो, पर तुम्हें तो यंग लड़कियां पसंद है, है ना, मैं तो मतलब समझ रहे हो, तो अब तुम्हें अपनी उम्र से ज़्यादा उम्रदार लड़कियां जो होती हैं वो तुम्हें पसंद है, तो मैं तुम्हारे कैसे फिट हो जाऊँगी, है ना। तो उसके बाद मेजू की जो कहानी होती है वो चलती है। तो वो बोलती है कि हाँ मुझे भी लगता है कि मुझे भी ऐसी लड़की की तलाश करनी चाहिए, छोड़ो मैं तुम्हें गिव अप करता हूँ। उसके बाद सीमेन आता है, बोलता है संस्या तुम तो मुझे जानती हो कि मुझे लड़कियों का कितना एक्सपीरियंस है, तुम मेरे साथ रहोगी तो तुम हर चीज़ एक्सप्रेस कर पाओगी और मतलब समझ रहे हो ना, तुम मेरे साथ तुम भी बहुत खुश रहोगी ऐसा। तो <laughs> फिर यहाँ संस्या भी वही चीज़ बोलती है कि सीमेंट तुम ऐसा कैसे कह सकते हो, तुम तो मेरे दोस्त का प्यार हो ना, वो तुम्हें कितना प्यार करती है, तुम्हें कितना चाहती हो, हाँ तुम उसे धोखा दो, मैं वार्निंग दे रही हूँ तुम्हें, कभी भी उसके साथ कुछ भी करने की कोशिश मत करना, ठीक है। तो बोलता हाँ हाँ मैं समझ गया, ऐसे ही मैं मजाक कर रहा था, ठीक है, तो तुम्हें अलाउड भी नहीं है, उसके अलावा किसी को तुम्हें देखने की अलाउड नहीं है। बोलता हाँ मुझे पता है मैं सायो को प्यार करता हूँ, ठीक है। उसके बाद वो भी चला जाता है। लेकिन अब बारी आती है अपनी, मतलब समझ रहे हो ना, अपनी ली की बात आती है। देन ये अपना ली बोलता है तुम्हें तो कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है, तुम मुझे बहुत अच्छे से समझती हो, और, और सबसे अच्छी बात यही है संस्या को अगर डोमेंसी के बाद या फिर हो सकता है डोमेंसी से भी ज़्यादा अगर कोई समझता है तो वो अपना ली है, उसकी रिस्पेक्ट करता है, उसकी हर ख्वाहिश पूरा करने की कोशिश करता है। तो उसके बाद वो <laughs> यह सब बात वो बोलता है, उसके बाद बोलता है अच्छा इसका मतलब तुम डोमेंसी को ही चाहती हो, है ना, क्या तुम चाहती हो कि हम, तो बोलता है यहाँ संस्या बोलती है हम लोग चाहे जितने भी लड़े झगड़े हो डोमेंसी से मेरे चाहे कितने भी हो, लेकिन मैं अब मतलब डोमेंसी से को चाहती हूँ और डोमेंसी से ही शादी करना चाहती हूँ। तो ये लोग बहुत खुश हो जाते हैं। उसके बाद बोलते हैं ठीक है अब हम लोग सब मिलके एक साथ प्रे करेंगे कि डोमेंसी तुम्हारे सामने आ जाए। तो उसके बाद वो लोग एक दूसरे के हाथों में हाथ डालते हैं। ये बहुत ही मतलब स्टोरी इनकी चल रही होती है, बहुत काफ़ी ब्यूटीफुल स्टोरी चल रही होती है, एंडिंग काफ़ी अच्छा था। उसके बाद लोग समन करते हैं कि डोमेंसी आ जाए, तो वो अचानक से वहाँ से हटते हैं और डोमेंसी अपना मोस्ट हैंडसम बॉय जो संस्या उसे देखती है और देखते ही देखते रह जाती है, ऐसा कि वो पूरे दूल्हे के गेटअप में तैयार होकर उसके सारे फ्रेंड्स, सारे जो स्टार्टिंग से अपने सीज़न में थे, सभी लोग आते हैं और डोमेंसी काफ़ी हैंडसम बनकर पूरे उसके सामने आ रहा होता है। संस्या उसे बस देखती ही रह जाती है क्योंकि यही वो पल था जिसकी संस्या वेट कर रही थी। और सब लोग बहुत ही ज़्यादा खुश थे, सभी के सभी लोग वहाँ पे जो थे। उसके बाद संस्या को पहली बात तो ये यकीन नहीं हो रहा था कि क्या ये सपना ही चल रहा है या फिर सच है, क्योंकि अचानक से ये सब चीज़ हो गया था। मैं बेहोश हुई थी और अचानक से शादी की सेरेमनी में आ गई, ये क्या हो रहा है। तो उसके बाद वो कुछ नहीं, बस इंजॉय करने लगती है। उसके बाद ली उसे लेकर जाता है डोमेंसी के पास और वो भी धीरे धीरे बहुत ही भावुक होकर आगे बढ़ रही होती है। सब लोग बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं, चेयर कर रहे होते हैं। देन अपना वो मोमेंट आता है जहाँ डोमेंसी अपना प्रपोज करता है संस्या को और कहता है, संस्या will you marry me. यही वो पल था भाई, मतलब सब लोग बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हैं। संस्या को वो प्रपोज करता है, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? और <laughs> यहाँ पर अभी भी संस्या को यकीन नहीं हो रहा था कि ये आखिर चल क्या रहा है। देन सभी लोग संस्या को चेयर कर रहे होते हैं, संस्या तुम दुनिया की सबसे खूबसूरत दुल्हन हो और मैं चाहती हूँ तुम हमेशा खुश रहो, तुम्हारा लाइफ खुशियों से भरा रह जाए। और बोलता है कि मैं अपनी, मतलब समझ रहे हो ना पूरी, मतलब सब अपने विशेष देते हैं और जो दुश्मन भी होते हैं वो भी दोस्त बन गए होते हैं। ये अपना वो भी बोलता है और ये बोलता है जब संस्या की बेबी होगी तो मैं नैनी बनने के लिए तैयार हूँ, इस तरह का। तो संस्या बोलती है क्या क्या ये एक सपना नहीं है क्या, क्या एक सच्चाई है, मुझे बताओ क्या क्या हो रहा है। देन वहाँ पे सब लोग मतलब हंसने लगते हैं और बोल, वो अपना वो बोलता है, बोलता है संस्या तुम्हें बुद्धू बनाना कितना आसान है ना, तुम बहुत क्यूट हो। तो उसके बाद <laughs> यहाँ पर बोलता है संस्या you and she made for each other, तुम लोग हमेशा के एक दूसरे के लिए ही बने हो। तो बोला तो तुम तुम सबने मुझसे झूठ बोला। संस्या सरप्राइज। उसके बाद उसको एक पीछे से किक पड़ती है जो कि उसकी बहन होती है, वो बोलता है हाँ दी। तो उसके बाद बस हो गया, बहुत हो गया, बहुत चिढ़ा रहे उसे, तुम्हें उसे शादी करनी है कि नहीं? तो उसके बाद बोलता है हाँ तो हाँ हाँ करनी करनी करनी। उसके बाद जाके वो उसके बाद वहाँ पर उसके हाथ पकड़ लेता है। उसके बाद वो बोलता है कि मैं तुम दोनों को दुनिया की सबसे ब्यूटीफुल कपल घोषित करती हूँ और तुम लोगों की शादी को मंजूर करती हूँ, क्या तुम लोग अपना जीवन एक साथ बिताने के लिए तैयार हो? देन यहाँ पर दोनों एक दूसरे के लिए राजी हो जाते हैं। डोमेंसी राजी होता है, बोलता है मैं उसके सारी खुशियों को, सारी दुख को अपनाऊंगा और कभी भी उसका साथ नहीं छोड़ूंगा, दुनिया का सबसे बेस्ट हस्बैंड बनूंगा। सो, लगता है फाइनली इनकी हैप्पी एंडिंग जो है भाई वो हो चुकी है और सब लोग बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं, बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं और जो चाहते हैं उसके बाद वो जो उनका मोमेंट होता है, शुरू से आपने देखा होगा, हमने सारे के सारे एपिसोड से, एपिसोड वन से लेकर एपिसोड ये रहा हमारा 48 या 49 चल रहा है भाई, सारे एपिसोड आपके लिए हम लेकर आए। तो सारे स्टार्टिंग की चीज़ें जो स्टार्ट होती हैं संस्या की, वो जो किक से स्टार्ट होकर कहाँ उनकी लड़ाई और फिर कहाँ वो लोग इतनी ऊपर नीचे इतनी सारी चीज़ें होती हैं, फिर भी वो लोग साथ में हैं। सच्चा प्यार जो होता है वो आखिर समझ रहे हो ना भाई, क्या ही बोलूँ। उसके बाद काफ़ी हैप्पी वाला सीन होता है, डांस करते हैं लोग, सेलिब्रेट करते हैं और क्या ही बोलूँ, जिस चीज़ का वेट कर रहे थे सब लोग, सब बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं। उसके मतलब कुछ समय बीत जाता है, आई थिंक लगभग तीन उन महीने हो जाते हैं शादी के। उसके बाद जब वो लोग घर में रहते हैं तो बाहर आते तो कुछ जलने की बदबू आ रही है क्या? हाँ मुझे भी ऐसा लग रहा है। उसके बाद वो जाते हैं तो देखते हैं उसकी जो माँ होती है डोमेंसी की, वो नाश्ता बना रही होती है, जो कि बहुत ही आश्चर्य वाला काम था। देन <laughs> वो लोग आते हैं, डोमेंसी और संसे घर में अपने जो रहते हैं वहीं साथ में रहते हैं। तो पूछते हैं क्या कर रहे हो माँ आप, तो आपने मुझसे क्यों नहीं बोला ये सब करने के लिए? तो वो बोलती है क्या तुम्हें लगता है मैं ये भी नहीं कर सकती? फिर वो सोचती है अरे बाप रे कि मैंने क्या बोल दिया। उसके बाद बोलती है कि मतलब उसकी माँ भी वो समझ चुकी कि लाइफ की इम्पोर्टेंस क्या है। तो वो बोलती है कि मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी बिजनेस करने में और ये मतलब यही सब चीज़ों में गुजार दिया, लेकिन मैंने कभी देखा नहीं, मतलब एक होता नहीं है कि लाइफ को मैंने इंजॉय नहीं किया, तो अब मैं इंजॉय करने जा रही हूँ, ठीक है। ये मेरा लास्ट ब्रेकफास्ट है जो मैं तुम लोगों के लिए बना रही हूँ। <laughs> तो काफ़ी मतलब ये भी बहुत अच्छा होता है क्योंकि संशय को एक खड़ूस सास नहीं देखने को मिलेगी। वो बोलती है कि अब मैं भी जा रही हूँ और थोड़ा इंडिपेंडेंट होना चाह, बहुत वो होती नहीं है कि इंडिपेंडेंट होने के लिए मैंने बहुत त्याग किया है, अब मैं भी अपने दोस्तों के साथ जाऊंगी, मिलूंगी, घूमूंगी, वो नहीं जो मेरे बिजनेस के दोस्त थे, जो मेरे बचपन के दोस्त हैं, सेल्फीज लूँगी, जगह जगह खाऊंगी और ज़्यादा एक्सपीरियंस लाइफ के लूँगी। तो ये काफ़ी अच्छा चीज़ होता है कि उसकी माँ भी बहुत मतलब पूरी तरीके से चेंज हो गई थी और वो बोलती है मैं सिर्फ अकेले जाना चाहती हूँ, मैं अपने लिए खाना बनाना चाहती हूँ, खुद को सब में मैं जाना चाहती हूँ, बसेस लेना चाह बसेस में जाना चाहती हूँ, टैक्सीज में घूमना चाहती हूँ और एक नॉर्मल आदमी जैसे जीता है वैसे मैं कुछ जीने की कोशिश करूँगा और ये सारी चीज़ें मैं तुम लोगों के लिए, तुम लोग अपना ध्यान रखना। तो उसके बाद बोलती है कि मतलब ये लोग बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं, ये एक्सप्रेस करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा सा सीन होता है और उसके बाद उसकी माँ चली जाती है और जैसे बाहर निकलती है एक लंबी सी सांस लेती है कि ये दुनिया भी बहुत खूबसूरत है, सभी लोग ऐसे ही दुनिया जी रहे हैं कि जो मतलब अपनी लाइफ को बिजी रखे हुए हैं, मतलब समझ रहे हो ना, जो लाइफ की मेन इंपॉर्टेंस थिंग्स है उसे निगलेक्ट कर देते हैं। उसके बाद वो सेल्फी लेती है और अपने चेहरे पे स्माइल करती है। और दूसरी तरफ भाई अपने डोमेंसी को तो अब कोई रोकने वाला है नहीं था। डोमेंसी संसिया उसकी परमानेंट वाइफ बन चुकी थी। उसके बाद वो आ, उसके गालों पे लिखता है कि ये संसिया मेरी वाइफ, ऐसे वाइफ ही ऐसे लिखता है, क्या ये गंदा से तुमने बना दिया है? बोलता क्यों, ये मेरी प्रॉपर्टी है, मैं इसे इसे हम कुछ भी कर सकता हूँ, तुम्हें मेरे साथ ऐसे ही बाहर जाना पड़ेगा कि सबको पता चले कि तुम फाइनली अब मेरी हो चुकी हो। उसके बाद वो लड़ते हैं, बोलते हैं हे, तो उसके बाद बोलता है मेरे को मैं तुम्हें खूबसूरत बनाता हूँ। तो भाई साहब क्या लग रहा है, अब तो लाइक कर दो और जल्दी हमारा नया सीरीज़ शुरू होगा भाई। बहुत ही लंबा समय हम लोगों ने बिताया, बहुत ही ऊपर चढ़ाव नीचे, तो समझ रहे हो ना। तो मैं बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ कि फाइनली हम लोगों ने एक अपना पूरा सीरीज़ फिनिश कर दिया। तो उसके बाद इन लोगों की जो क्यूट मोमेंट्स होती हैं वो चल रही होती हैं। उसके बाद लगभग तीन मंथ हो जाते हैं इनके शादी को लेकर और संध्या काफ़ी एक्साइटेड रहती है। उसके बाद बोलती है कि क्या हम पहले की तरह बाहर जाके खा नहीं सकते हैं क्या? बोलते हैं नहीं, आज तुम्हारा हस्बैंड तुम्हारे लिए बनाएगा। बोलता नहीं फिर भी चलो ना चलते हैं। बोलता है अपने पति का वो ऑर्डर ना मानना जानते हो, अपना पति का लव को रिजेक्ट करना एक बहुत बुरा क्राइम है, समझे ना। चलो जाओ, आज मैं खाना बनाऊंगा तुम्हारे लिए। उसके बाद वो थोड़ा सा प्रैंक, जानते हो आप प्रैंक करना जानता है। उसके बाद जल्दी से वो लेके नाइफ को अपने हाथों पे मार लेता है, मतलब ऐसे जो सब्जी काटते हुए उसके बाद आ संचा संचा मेरा हाथ, और क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ, आ, आ, ये ये क्या है, मेरे साथ ऐसा प्रैंक दोबारा मत करना, ठीक है। बोलता हाँ हाँ ठीक है ठीक है, चलो जाओ, मैं माफ़ी मांगता हूँ तुमसे, ठीक है, I am sorry I am sorry I am sorry. Then ये लोग की भाई मैं सुबह शाम अब तो कुछ करना ही नहीं था, डोमेंसी भी सेटल हो चुका था, उसका नया बिजनेस सेटअप हो चुका था, संचया भी बहुत ज़्यादा खुश थी और उनके उनके ऊपर एक कॉमिक बन के आई थी जो कि एफ फोर की तरफ होती है और चारों एफ फोर के जो बंदे होते हैं पूरे हैंडसम, चारों के चारों उसमें साथ ही साथ संचया भी होती है। तो ये चीज़ वो लोग देख रहे होते हैं और अपना मतलब समझ रहे हो ना, लाइफ अब लाइफ लॉन्ग अच्छा बना रहे होते हैं। और नेक्स्ट वीडियो कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट आने वाली है meteor garden से रिलेटेड लेकर, और नेक्स्ट हमारा कौन सा सीरीज होने वाला है, ठीक है। और ली मिलता है उसके बाद उसे ली मतलब सभी लोग अपने लाइफ में खुश रहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर वो लोग घर जाते हैं, ली को भी अपने साथ लेके जाता है, यहाँ पर वो लोग थोड़ा प्ले करते हैं। देन जो meteor garden का मीनिंग होता है टूटता तारा जो हमारा, उसके बाद संध्या बाहर जाती है और देख सभी लोग बाहर जाते हैं। और अब लास्ट एक मेमोरी जो होती है मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूँ, काफ़ी ब्यूटीफुल मेमोरी की अब सब लोग कहाँ पर हैं और किस कंडीशन में हैं। देन यहाँ ली अपना सीमेन मतलब ये तीन लोग को तो आप देख ही चुके हो, और दूसरी तरफ अपना ये जो टूटता तारा देखे काफ़ी ब्यूटीफुल सा होता है। उसके बाद ये दोनों एक साथ होते हैं, उसके बाद बोलते हैं कि हम लोग दो ही अकेले बचे हुए हैं जो एक साथ न्यू ईयर मना रहे हैं। तो वो बोलता है नहीं हम दोनों नहीं, सिर्फ तुम तुम अकेले रहो, मेरे पास तो प्लान है, मेरी मेरी भी तो सावी है। देन अपना मेजू कहता है मुझे भी अब जल्दी किसी को ढूंढना पड़ेगा, और समझ रहे हो ना, वो अभी भी उसी को याद कर रहा होता है। और दूसरी तरफ उसके जो फ्रेंड्स रहते हैं वो भी बोलते हैं कि मैं बहुत ही हैंडसम सा लड़का बनना चाहता हूँ, मेरी काफ़ी ब्यूटीफुल सी गर्लफ्रेंड होनी चाहिए, ऐसा वैसा बोलता है तुमने बहुत ज़्यादा कुछ विशेष मांग नहीं लिया है। तो यहाँ पर सब लोग अपनी अपनी विशेष मांग रहे होते हैं, अच्छी बुरी। और यहाँ पे जो मेजू की जो एक्स गर्लफ्रेंड रहती है वो भी बाहर आती है, वो भी मतलब सब लोग अपने अपनी, और ये दोनों आप जानते ही हो, और दोनों भी अपने ट्री हाउस में आराम से ज़िंदगी अब उन लोग की भी अच्छी सी बीत रही है। तो इनकी भी ये अलग चल रही है। और दूसरी तरफ इसे भी अपना रोबोट मिल जाता है, मतलब एक साइन है भाई कि देखो इनका मतलब इनको दोनों अलग थे, दोनों को ज़िंदगी अलग अधूरी अधूरी चल रही थी, तो फाइनली ये लोग भी एक होने को लगता है, ऐसा कुछ हो सकता है चैप्टर टू में देखने को मिले। और सबसे इंपॉर्टेंट ली की जो गर्लफ्रेंड थी, जो उसने कहा था कि मैं बच्चों की सेवा करना चाहती हूँ, अपना जीवन उन्हीं लोग के लिए बिताना चाहती हूँ, तो फाइनली उसे भी वो चीज़ मिल चुका था। दूसरी तरफ उसकी जो डोमेंसी की बहन है वो भी इन सब चीज़ों को लेकर बहुत ही ज़्यादा खुश होती हैं कि एक दिल में सुकून होता है। सो फाइनली यार कैसा लग रहा ये, ये कैसा लगा एपिसोड और कैसा लगा ये सीरीज़, और कौन कौन से हैं जो आप लोगों ने ये सारे के सारे मेरे वीडियोस देखे हैं अभी तक शुरू से लेके अब तक मेरे साथ दिया है, comment में ज़रूर बताना। और मिलते हैं नेक्स्ट सीरीज़ के साथ, नेक्स्ट वीडियो के साथ, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। और मतलब my girlfriend is alien season two, उसके बारे में भी हम बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट देने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो सब लोग काफ़ी इंजॉय कर रहे होते हैं। <laughs> तो चलो बस आज का वीडियो इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।